हेलो फैमिली, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फैमिली, आज का जो वीडियो है बहुत लोगों के क्वेरी पे है, बहुत लोगों का क्वेश्चन है इस पे, इसलिए मैं ये वीडियो बनाना मेरी मजबूरी हो गई थी तो मैंने वीडियो बनाया है, क्योंकि इस पे ऑलरेडी मैं दो तीन वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन क्या है ना कि लोग उसको देख नहीं रहे हैं। क्या होता है फ्रेंड्स कि ये क्वेरी ये है कि अगर हम pregnancy test कर रहे हैं तो एक लाइन गाढ़ा आ रहा है, एक लाइन फेडेड आ रहा है, यानी कि बहुत हल्का आ रहा है, वो भी चार पाँच मिनट के बाद आ रहा है और बहुत गौर से देखा जाए तो दिख रहा है, वरना नहीं दिख रहा है। इसके अलावा क्या जो एक लाइन हल मतलब हल्का सा पिंक आ गया और एक लाइन मतलब पिंक गाढ़ा गुलाबी आया है, तो इसका क्या मतलब है? क्या हम ये प्रेगनेंसी पॉजिटिव मान रहे हैं? इसके बाद हम हेयर वॉश कर लें, या फिर अगर हम बीटा hcg करवा रहे हैं तो वो भी निगेटिव आ रहा है, तो हम क्या समझें कि हमारी प्रेगनेंसी रुकी है कि नहीं रुकी है। इसके अलावा जो हम pregnancy test कर रहे हैं ये कितने दिन में करना चाहिए? प्रेगनेंसी जब मिस हो जाती है, पीरियड जब मिस हो जाती है तो pregnancy test कितने दिन में करना चाहिए? ये तो सारे सवाल हो गए। फ्रेंड्स, आप सबसे पहली गलती क्या करती हैं पता है? जब आपका पीरियड मिस हो जाता है तो सबसे पहले आप चेक नहीं करती हैं, सबसे बड़ी गलती। दूसरी गलती आप करती हैं, चेक तो करती ही नहीं हैं, और अगर आप टेस्ट भी करती हैं तो उस टेस्ट में अगर हल्की लाइन आ गई तो बोलती हैं अरे चलो घर बैठो, क्या दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अगले अगले हफ्ते, अगले मंथ और अगले हफ्ते, एक दो हफ्ते और इसके बाद हम कर लेंगे।
तो
हम ऐसे में क्या होता है पता है आपके साथ? ऐसे में अगर आपकी प्रेगनेंसी रुकी भी हुई होती है तो प्रेगनेंसी निकल जाती है, यानी कि प्रेगनेंसी ख़राब हो जाती है और आपका अगला पीरियड आ जाता है। आपके बॉडी में हर जो सिम्टम्स होते हैं प्रेगनेंसी के, सब चीज़ होता है, पीरियड भी मिस हो जाता है, लेकिन आप कुछ गलतियाँ कर जाती है। सबसे पहली गलती करती हैं कि आप pregnancy test नहीं करती हैं। जब आपका पीरियड मिस हो जाता है तो आपको दो चार दिन के बाद अपना pregnancy test करना चाहिए। इसके बाद अगर उसमें हल्की गुलाबी या किसी भी तरह का लाइन आ जाए उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर आ जाता है तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर डॉक्टर आपको सप्लीमेंट देंगे शिशु को रोकने के लिए, गर्भ को रोकने के लिए, तो सप्लीमेंट की वजह से आपका गर्भ रुक जाता है, गर्भ गिरता नहीं है। और ऐसे में क्या होता है, आपको पता भी नहीं है कि मैं गर्भवती हो गई हूँ। हर चीज़ प्रेगनेंसी के लक्षण सिम्टम्स आप में होते हैं, फिर दोबारा दस दिन के बाद पीरियड आ जाता है। तो यही कारण होता है जो कि आप गलतियाँ करती हैं।
अगर
अगर आप तुरंत दो चार दिन के बाद टेस्ट कर लेती तो जो आप गलतियाँ की हैं, गलतियाँ का मतलब जैसे आप ट्रेवलिंग करने लगती हैं हेयर वॉश कर लेती है, सबसे बड़ी गलती। तो क्या होता है, जब हेयर वॉश करती हैं तो आपके बॉडी के अंदर, आपके यूट्रस के अंदर तुरंत कंट्रैक्शन उत्पन्न हो जाते हैं, जिससे कि आपका गर्भ जो रुका है वो ख़राब हो जाता है। और जब आप टेस्ट कर लेती और जब ट्रेवलिंग करने जाती हैं तो धक्का लगता है, कहीं ऊबड़ खाबड़ रास्ते में चलेंगी तो धक्का लगेगा, रोड है, सड़क है, कुछ भी है, कुछ भी हो सकता है, तो उससे भी आपकी प्रेगनेंसी ख़राब हो जाती है। तो अगर अर्ली प्रेगनेंसी आप में सिम्टम्स नज़र आए, इस पर मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, लेकिन सबसे बड़ी गलतियां आप लोग यही करते हैं कि वीडियो को देखते नहीं हैं, सबसे बड़ी गलती है। तो मेरा आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को देखिए। अर्ली प्रेगनेंसी सिम्टम्स मैंने हर हर जो देखिए पैर में ऐंठन क्यों होता है, हर चीज़ पे, हर अंग पे, हर पार्ट पे अलग-अलग मैंने वीडियो बनाना शुरू किया है। अगर उसको आप चेकआउट करेंगी तो आपको समझ में आएगा कि अर्ली प्रेगनेंसी सिम्टम्स क्या होते हैं। और इसके साथ आपका पीरियड भी मिस हो जाता है, तो ये आप समझिए कि आपका पीरियड रुका हुआ है, प्रेगनेंसी के सारे लक्षण आपको महसूस हो रहे थे।
इसीलिए
अब मैं थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी के कौन-कौन से लक्षण होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, वीडियो मैं डिटेल में आज बना रही हूं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा और अंत में अंत तक जुड़े रहिएगा। कितने लोग हैं जो वीडियो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मुझे सपोर्ट के आपके बहुत ज़रूरत है, तभी तो मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आऊँगी। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा लेकिन पूरी डिटेल जानकारी है इसमें। तो अगर आपकी प्रेगनेंसी रुकी हुई रुक, रुक जाएगी तो आपको सिम्टम्स नज़र आएंगे। जो आपका पीरियड आया है उसके बीसवें दिन से आपको सिम्टम्स नज़र आए आने लगेंगे। हल्की हल्की आपको नोजिया वोमिटिंग होने लगेगी, भूख ज़्यादा लगेगी, यूरिन की फ्रीक्वेंसी आपकी बढ़ जाएगी, थकान महसूस होने लगेगी, प्यास की भी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, पैरों में ऐंठन महसूस होने लगेगा। इसके बाद आपको जो आपका डिस्चार्ज है उस वो डिस्चार्ज लिक्विड ही पतला आने लगेगा, उसमें कोई खुजली जलन नहीं होगा, लेकिन डिस्चार्ज की मात्रा आपकी बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी? ये सारे सिम्टम्स इसीलिए बढ़ते हैं कि आपका जो गर्भारोपण हो रहा है, इम्प्लांटेशन हो रहा है, तो आपके बॉडी में कुछ कुछ हलचल हो रही है। तो जब कुछ हलचल बॉडी में होती है तो कुछ ना कुछ सिम्टम्स आपको महसूस होंगे। ये सारे सिम्टम्स आपको महसूस अगर होते हैं तो ये समझिए कि आपकी प्रेगनेंसी रुकी हुई है। इसके अलावा आपको खट्टा खाने का भी मन करेगा, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन ये होता है कि सभी लोग बोलते हैं कि ये सारे सिम्टम्स मेरे में नज़र नहीं आते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें से अगर आपको दो से तीन या फिर एक दो भी नज़र आ रहे हैं तो यहाँ पे आपकी प्रेगनेंसी रुकी है, इसीलिए आपको ये सारे सिम्टम्स नज़र आते हैं। एक और कन्फ्यूज़न होता है कि जो इम्प्लांटेशन का ब्लीडिंग होता है वो महिलाएं इसमें कंफ्यूज होती हैं, ये कब होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये सभी महिलाओं को नहीं होता है, ये किसी किसी महिलाओं को होता है जो अपनी बॉडी को बहुत डीपली उसको मॉनिटरिंग करती हैं, उन्हें ये समझ में आएगा। क्योंकि देखिए, जब आपका ओवोल्यूशन हो जाता है, अगर आपका पीरियड साइकिल तीस दिन का है तो आपका ओवोल्यूशन चौदह से पंद्रह दिन में आपका ओवोल्यूशन हो जाएगा। तो ओवोल्यूशन होने के छः से सात दिन बाद आपको स्पोर्टिंग नज़र आएगी, वो भी ब्लीडिंग की एक दो बूंद हल्की सी स्पोर्टिंग आपको महसूस होगी। तो ये जो स्पोर्टिंग होती है ये इसीलिए होती है कि जब आपका बच्चा आपके यूट्रस में इम्प्लांट होता है तो यूट्रस को हल्का हल्का कुरेदा जाता है, तो जब कुरेदा जाता है तो उसमें से तो हल्की सी ब्लीडिंग आती है, तो वही पिंक या फिर ब्राउन आपको डिस्चार्ज आ सकता है, हल्की सी स्पोर्टिंग आ सकती है। और यहाँ पे एक बात मैं और आपको बताती हूँ, देखिए इम्प्लांट का ब्लीडिंग आपको दो से तीन बूंद आती है या फिर मतलब एक या दो बार आएगी, इससे अधिक आपको नहीं आएगी। लेकिन अगर आपको स्पोर्टिंग लगातार हो रही है, यानी कि दो तीन चार दिन पाँच दिन हल्की हल्की ब्लीडिंग हो रही है, स्पोर्टिंग हो रही है हल्की हल्की, और आपने pregnancy test किया और वो पॉजिटिव आ गया, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, तुरंत अपने डॉक्टर के पास भाग के जाना चाहिए। क्यों जाना चाहिए? क्योंकि यहाँ पे जो आपका एक्टोपिक प्रेगनेंसी का चांस बढ़ जाएगा। अगर आपके बॉडी में पूरी सिम्टम्स भी दिखाई दे रही है और आपने pregnancy test किया वो भी पॉजिटिव आ गई, लेकिन आपको स्पोर्टिंग लगातार बनी हुई है, तो ये एक्टोपिक प्रेगनेंसी की ओर इशारा करता है, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना। इसके बाद एक और बात कि देखिए, अगर आपकी जो पीरियड का डेट है उसमें आपको जो है फ्लो बहुत कम आ रहा है, बहुत कम आ रहा है, यानी कि स्पोर्टिंग आ रही है, फ्लो नहीं आ रहा है, और जो आपने pregnancy test किया तो उसमें हल्की लाइन आई है, यानी कि एक लाइन, एक जो गाढ़ा पिंक लाइन आया है और एक हल्का लाइन आया है, तो इसमें भी आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि ये भी एक्टोपिक प्रेगनेंसी की ओर जाता है, ये भी एक्टोपिक प्रेगनेंसी की ओर इशारा आपको करता है, तो इसमें आपको डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके बॉडी में सारी प्रेगनेंसी का सिम्टम्स दिखाई दे रहा है, ठीक, उसके बाद आपको सारी प्रेगनेंसी का सिम्टम्स दिखाई दे रहा है, तो अपने पीरियड के छः दिन पहले आपको हेयर वॉश करना बंद कर देना है। इसके बाद आपको ट्रैवलिंग करना बंद कर देना है, रिलेशन रखना बंद कर देना है, और आपको हैवी डोज की दवा, एंटीबायोटिक, किसी भी प्रकार का दवा, सप्लीमेंट लेना बिल्कुल भी बंद कर देना चाहिए। अगर आपको प्रेगनेंसी के लक्षण सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं पीरियड से दस दिन आठ दिन पहले, तो ये सारे सिम्टम्स, ये सारे चीज़ आपको तुरंत ही बंद कर देना चाहिए, नहीं तो आपका इम्प्लांट जो हो रहा है वो ख़राब हो जाएगा। जब आप इस चीज़ को ख्याल करेंगी तो आप तुरंत इस आपको कंसीव हो जाएगा और जब आपकी प्रेगनेंसी जब आपका पीरियड मिस होता है तो आपको जो है सबसे बड़ा सवाल ये है।
टेस्ट कब करना चाहिए?
तो देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है कि जब आज जितना आपका पीरियड साइकिल है, ये आपको पता होना चाहिए कि आपका पीरियड साइकिल कितने दिन का है। तो जो आपका पीरियड साइकिल किसी भी महिला का एक्सपेक्टेड डेट एक होता है। तो देखिए, जैसे किसी भी महिला का जैसे पीरियड आता है तो वो सब एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताती हूँ कि आपका पीरियड आया इस मंथ चार तारीख को आया, ठीक, तो अगले मंथ को आपको दो तारीख आ दो तारीख को आएगा या छः तारीख को आएगा, तो दो, दो दिन आगे या पीछे होता है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो आपको आपको पता होगा ना कि मेरा आगे आ रहा है कि पीछे आ रहा है, तो आपको अपने एक्सपेक्टेड डेट पे ही उसके दो दिन बाद चेक करना है। तो ये डेट आप निकालेंगे कैसे? देखिए, जब आपको पता है कि मेरा दो दिन आगे आता है, तो जब दो दिन आगे आएगा तो जब चार तारीख को आ रहा है तो छः तारीख को आएगा, और जब दो दिन पीछे आएगा तो जो चार जो चार तारीख को आ रहा है वो दो दिन पीछे आएगा तो दो तारीख को आएगा। तो आपको चेक कब करना चाहिए? तो जब आपका दो तारीख को आएगा तो आपको चार तारीख या पाँच तारीख को चेक करना है। अगर आपको छः तारीख को आएगा तो आपको आठ या नौ तारीख को चेक कर लेना है, टेस्ट कर लेना चाहिए। इसके बाद बात आती है कि जब उसमें हल्की लाइन आती है तो इसका मतलब ये है कि आपकी प्रेगनेंसी रुकी तो है, लेकिन जो बीटा एचसीजी का लेवल है, जो हार्मोन है, वो आप में बहुत ना मात्र का है, बहुत ज़्यादा नहीं है। जब ये लेवल मतलब अच्छा खासा बनेगा तो ही आप में जो दोनों पिंक वाली लाइन है वो गाढ़ा बनेगी, नहीं तो अभी ये शुरुआती का आपका लक्षण है, शुरुआती का आपका दिन है, तो उसमें हल्की लाइन आ। एक और बात कि जब आपका शुरू होता है, जब सुबह आप उठती हैं तो पहले दिन का पहला यूरिन लेकर उसी को आप चेक करिए। अगर आप सात बजे, आठ बजे, दस बजे चेक करेंगी तो वो आपको निगेटिव दिखाएगा, निगेटिव आएगा, क्योंकि बीटा एचसीजी का लेवल आप में बहुत कम है। इसके बाद अगर आप दो दिन रुकिए, इसके बाद दो दिन के बाद फिर रिपीट कीजिए, फिर वही हल्की लाइन आ रही है तो फिर दो दिन रुकिए, फिर दो दिन के बाद रिपीट कीजिए, फिर वही हल्की लाइन आ रही है तो एक आता है बीटा एचसीजी का ब्लड टेस्ट, उसको आप चेक करवाइए। उसको जब चेक करवाएंगी आप तो, तो अगर बीटा एचसीजी पॉजिटिव आती है तो आपकी प्रेगनेंसी है। अगर बीटा एचसीजी निगेटिव आती है तो आपके माइंड में आएगा कि जब मैंने टेस्ट किया था तो उसमें हल्की लाइन आई थी तो क्या प्रेगनेंसी थी, तो ये प्रेगनेंसी नहीं थी, क्योंकि बीटा एचसीजी जब आप करवाएंगी तो बीटा एचसीजी कभी भी गलत रिपोर्ट, गलत रिजल्ट नहीं देता है, ये ब्लड टेस्ट होता है। तो क्या होता है कि कभी-कभी जो आपके अंदर हार्मोनल डिसबैलेंस होता है उसके वजह से भी faint line दिखाई आपको देता है। इसके बाद एक और बात कि जब आप बीटा एचसीजी का, जैसे आपने आज चेक किया और उसमें हल्की लाइन आया, उसके आप दो मतलब दो चार घंटे बाद आपने जाके लैब में बीटा एचसीजी चेक करवाया, वो पॉजिटिव आ गया, तो आपको रुकी है।
प्रेगनेंसी
इसके बाद अगर आपने आज टेस्ट किया तो उसमें हल्का फ्रंट लाइन दिखाई दिया तो आपने सोचा चलो दो तीन दिन बाद बीटा एचसीजी करवाएंगे, तो जब दो तीन दिन बाद बीटा एचसीजी करवाने जाएंगी तो उसमें अगर निगेटिव आता है तो इसका ये भी मतलब होता है कि आपकी प्रेगनेंसी रुकी थी, वो अब निकल गई है दो तीन दिन दिन में। तो आपको करना क्या है, जब आपका हल्का फ्रंट लाइन दिखता है, हल्का पिंक लाइन दिखता है, उसके तुरंत बाद आपको बीटा एचसीजी करवा लेना चाहिए। इसके बाद ये तो हो गई ये सारी बातें। अब बात करते हैं कि जब आपका पॉजिटिव रिजल्ट आ जाता है तो आपको करना क्या है।
सबसे पहले
अपने आप को डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि बच्चे को गर्भ को रोकने के लिए आपको बाहरी जो सपोर्ट की, सप्लीमेंट की दवा है वो चलाई जाएगी और बाहरी सपोर्ट की ज़रूरत होती है। क्यों ज़रूरत होती है? क्योंकि अगर आपके जो है पहली प्रेगनेंसी थी वो मतलब मिसकैरेज का हिस्ट्री रहा होगा, या फिर आपकी कोई भी परेशानियों से, कोई भी दवाओं से, सप्लीमेंट से गर्भ रुकी है तो वो आपको रुक जाएगी, आपको मिसकैरेज का खतरा नहीं रहेगा और आपको तीन, हो सके तो तीन महीने आपको बेड रेस्ट भी डॉक्टर दे सकती है। अगर प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन है, स्पॉटिंग है और ये ब्लीडिंग आ रही है, कोई ए टू जेड कॉम्प्लिकेशन है तो डॉक्टर उसको सोनोग्राफी करके हर चीज़ क्लियर करेगी।
आपके
तो आप इस चीज़ को, मैंने इस वीडियो में बहुत लंबी वीडियो हो गई है, पूरी जानकारी देने की कोशिश की है, तो I hope कि सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, लेकिन वीडियो को स्किप करके देख के और फिर कमेंट करिएगा, ये बिल्कुल भी मत करिएगा। वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि मैंने वीडियो में पूरी जानकारी दी है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।